हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज आपकी रिक्वेस्ट पे लेके आई हूँ बहुत ही प्यारे प्यारे आइडियाज़। तो अगर आपके घर में भी स्पेस कम है और बहुत सारे कपड़ों को आप ऑर्गेनाइज़ करना चाहते हैं तो आज की ट्रिक्स ज़रूर देखिएगा। बहुत ही काम के आइडियाज़ मैं लेके आई हूँ। जो बच्चे हॉस्टल वगैरह में रहते हैं उनके लिए अगर वो कपड़े ऑर्गेनाइज़ करके अपनी अलग से अलमीरा बनाना चाहते हैं, वो भी सिर्फ एक बिल्कुल छोटे से स्पेस में, तो वो वाला आइडिया भी मैंने आज की वीडियो में बताया है। तो बहुत ही कमाल के आइडियाज़ हैं, आई होप आपको पसंद आएंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन से वाला आइडिया आपको सबसे अच्छा लगा। तो चलिए बिना डिले के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आइडिया नंबर वन से। तो देखिए इसमें मैं यूज़ करने वाली हूँ, बताने वाली हूँ कुछ आपको ट्रिक्स जो आपके आइडिया नंबर टू के लिए बहुत काम आएंगी। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास इस तरीके से सलवार सूट वगैरह, प्लाजो कुछ भी होते हैं, तो हम क्या करते हैं तीनों का सेट बनाते हैं और तीनों सेट को हम इकट्ठे रखते हैं ताकि वो हमारे गुम ना हो, और फिर हम हैंगर में हैंग कर देते हैं। लेकिन क्या होता है ना, हैंगर में से वो गिरते रहते हैं। तो इसके लिए एक बहुत ही प्यारी सी ट्रिक लाई हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए आपको इस तरीके से फोल्ड करना है जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। उसके बाद बीच में जो भी इसका सलवार प्लाजो या जो भी है वो रखना है। उसके बाद दुपट्टा रखना है। उसके बाद आप इसको हैंगर में कैसे हैंग करना है वो बताती हूँ। देखिए हाफ हैंग करना है और फिर ये जो नीचे की तरफ बच गया इसे इसके ऊपर हैंग कर देना है। अब आप इसे कहीं भी हैंग कर लीजिए, बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे देखिए, और बिल्कुल अच्छे से आपके ये आप इस तरीके से इन्हें स्टोर कर सकते हैं। सेम वे में आप साड़ी को भी कर सकते हैं। और ये देखिए साड़ी भी हम इस तरीके से रखते हैं तो हमारी गिरती रहती है हैंगर से, तो साड़ी के लिए भी सेम यही ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी ट्रिक है जिसे आप किसी भी कपड़ों में, साड़ी में, सूट में, पैंट में, ट्राउज़र में यूज़ कर सकते हैं। देखिए तो इस तरीके से अगर आप हैंगर में फोल्ड करके कपड़ों को रखेंगे तो बिल्कुल अच्छे से आपके ऑर्गेनाइज रहेंगे, गिरेंगे नहीं और स्पेस भी कम लेंगे। तो ये तो थी कुछ फोल्डिंग ट्रिक्स, लेकिन अगर आपकी अलमीरा में जगह ही नहीं है इन सारे कपड़ों को स्टोर करके रखने के लिए, आप कहीं हॉस्टल में या रेंट पे रहते हैं, तो आप इन कपड़ों को बिल्कुल थोड़ी सी जगह में कैसे स्टोर कर सकते हैं, एक प्यारी सी अलमीरा कैसे बना सकते हैं, तो चलिए वो बताती हूँ। तो देखिए मैंने ली है कोई भी बेडशीट, 35 इंच इंटू 53 इंच का एक हमें बड़ा सा रेक्टेंगल पीस बेडशीट में से कट कर लेना है। तो लंबाई 35 इंच है और इसकी चौड़ाई 53 इंच है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए चारों कॉर्नर से आपको इसे फोल्ड कर लेना है। तो जस्ट एक सिंपल सा पीस है, चारों कॉर्नर से मैंने फोल्ड कर लिया। अब हमें क्या करना है, जो 53 इंच वाली साइड है उसका हमें सेंटर ले लेना है और हमें देखिए इसे हमें फोल्ड करना है। यहाँ से पकड़ना है, देखिए सेंटर पॉइंट को ओवरलैप करते हुए अप्रॉक्सीमेट 4 इंच इसे ओवरलैप कर देना है, देखिए इस तरीके से।
तो मैं अभी आपको निशान दिखाती हूँ। देखिए ये मेरा निशान है और मैंने इसे थोड़ा आगे तक ओवरलैप किया है, देखिए। और सेम ऐसे ये दूसरे वाला पीस है, इसे भी इसके ऊपर ओवरलैप करना है सेंटर पॉइंट से। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके से दोनों पीसेस को हमने ओवरलैप करके रख लिया। अब हमें क्या करना है, ये टोटल ओवरलैप करने के बाद मेरे पास 21 इंच है। उसके बाद सेंटर पॉइंट का निशान लगाया, हैंगर लेना है आपको और देखिए इस तरीके से जैसे मैं मार्क कर रही हूँ वीडियो में, बिल्कुल वैसे ही आपको इस पे निशान लगा लेना है हैंगर के साथ साथ। अब हैंगर को आप उठा लीजिए और इन पे सिलाई लगा लीजिए। अब एक्स्ट्रा जो थोड़ा सा है इसे हम इसी शेप में कट कर लेते हैं और हम इसे सीधा कर लेते हैं। अब आप इसके अंदर अपने ढेर सारे कपड़े ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, चलिए इस ट्रिक को देखते हैं कैसे हम इसमें काफ़ी सारे कपड़े रख सकते हैं ऑर्गेनाइज करके। छोटी सी अलमीरा रेडी हो गई, तो चलिए दिखाती हूँ। तो देखिए करना क्या है, कहीं भी जहाँ पे आप रहते हैं, देखिए इस तरीके से अगर हॉस्टल वगैरह पे रेंट पे रहते हैं, कहीं भी हैंग कर ले, कोई कील हो कुछ भी हो, ऐसे आपको हैंग करना है। देखिए हैंगर लिया, उसमें मैंने एक बैंगल डाली है, बैंगल थोड़ी हार्ड वाली अच्छे वाली यूज़ कीजिएगा जो टूटे नहीं। उसके बाद हैंगर को हमने यहाँ से निकाल दिया और अब हम इसे हैंग कर देंगे। और अभी हम इसमें बहुत सारे कपड़े रखने वाले हैं। तो कपड़ों को फोल्ड कैसे करना है मैंने आइडिया नंबर वन में आपको बताया था, और उन्हें आप कम स्पेस में बहुत सारे कपड़े कैसे रख सकते हैं, गंदे भी नहीं होंगे। तो देखिए कैसे रखने हैं। तो एक रख दिया, उसके बाद दूसरा हैंगर, उसके बीच में चूड़ी डाली और यहाँ से हमें दूसरी वाली चूड़ी जो हमने डाली थी ना पहले बैंगल, उसके बीच में रख देना है। देखिए तो ये दो आ गए। बस इसी तरीके से हम लंबाई में देखिए इसमें बहुत सारे कपड़े हैंग कर देंगे तो वर्टिकल स्पेस यूज़ होगा। और देखिए काफ़ी सारे कपड़े आप ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। कपड़े आपके बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे क्योंकि हमने इसके ऊपर का इस पे कवर बना दिया है। रखे हुए भी बुरे नहीं लगेंगे क्योंकि ये विजिबल नहीं है हमारा। ये देखिए इस तरीके से कवर आ जाएगा। तो अगर आप भी कहीं रेंट वगैरह पे रहते हैं और जगह नहीं है, अलमीरा नहीं है, तो इस तरीके से ऑर्गेनाइज़र बना के अपने सारे कपड़ों को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने काफ़ी सारे रख दिए। मैंने एक बैंगल में एक रखा है, यहाँ पे एक बैंगल में आप दो पेयर भी रख सकते हैं। देखिए उसके बाद ये हमारा कवर आ गया और ये प्यारी सी छोटी सी क्यूट सी अलमीरा हमारी रेडी हो गई, जिसमें हमारा काफ़ी सारे कपड़े ऑर्गेनाइज हो गए। तो अगर आपके घर में भी स्पेस नहीं है अलमीरा में, तो इस तरीके से कपड़ों को ऑर्गेनाइज करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी सारे कपड़े ऑर्गेनाइज हो जाते हैं और बनाने में आसान है। पुरानी बैंगल्स चाहिए, पुरानी चूड़ियाँ और एक पुरानी बेडशीट चाहिए। तो I hope आपको ये वाला आइडिया भी पसंद आया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया।
तो नेक्स्ट आइडिया में मैंने आ, इस तरीके से कॉटन की साड़ी का यूज़ करूँगी। इससे मैंने पहले भी आपको सिखाया हुआ है तो बची हुई थी मेरे पास तो इसी का मैं यूज़ करने वाली हूँ। कोई भी कॉटन की साड़ी दुपट्टा आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें से एक पीस कट कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए रेक्टेंगल पीस कट कर लिया एक मैंने। इसकी लंबाई है thirty one point five inch और इसकी विड्थ मैंने लिया थर्टी सिक्स इंच। अब हमें क्या करना है देखिए इसे इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। और फोल्ड करने के बाद हम इसे चारों तरफ़ से सिलाई लगा के एक सिंगल पीस रेडी कर लेंगे। तो यहाँ से जस्ट हमें क्या करना है देखिए, जहाँ से फिनिश है वहाँ से आपको फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ से फिनिश नहीं है वहाँ से अंदर की तरफ़ को फोल्ड करते हुए चारों तरफ़ इसके सिलाई लगा लीजिए। तो एक जस्ट सिंपल रेक्टेंगल पीस आ गया। तो साड़ी का कपड़ा पतला होता है इसलिए मैंने इसे डबल करके यूज़ किया है। तो ये हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें इस पे निशान लगाना है, एक छोटा सा स्क्वायर बनाना है। तो यहाँ से हम उसका नाप ले लेते हैं। तो इस स्क्वायर को आप कहीं पे भी बना सकते हैं। तो यहाँ से मैंने निशान लगाया फाइव इंच का। तो अगर ये स्क्वायर आपका छोटा बड़ा भी होता है, कहीं साइड में इधर उधर भी इसकी प्लेसमेंट होती है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो 6.5 इंच साइडों से मार्जिन लिया है, छोटा सा एक स्क्वायर बना लिया है। उसके बाद अंदर की तरफ़ देखिए जैसे मैं मार्जिन दे रही हूँ वैसे ही मार्जिन देना है। अब हमें इसी शेप में इसे कट करना है। तो चलिए बताती हूँ कट कैसे करना है। पहले यहाँ से छोटा सा आपको कट लगाना है इसमें, ताकि आपकी जो सीजर है वो इसमें आराम से अंदर घुस जाए। अब यहाँ से कैंची को डालना है और पूरा देखिए स्क्वायर आपको कट कर लेना है। तो यहाँ से हम पूरा इसे कट कर लेते हैं। ये देखिए, तो चारों तरफ़ से हम इसी तरीके से इसे कट कर लेंगे। उसके बाद चारों कॉर्नर पर आपको कट लगाने हैं। देखिए जो तिरछे कट दिख रहे हैं आपको मैंने निशान लगाया है, वैसे ही मैं इस पे कट लगा रही हूँ एंड तक। अब हमें क्या करना है, ये जो हमने कट लगाए हैं इन्हें हम फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ, ये देखिए उल्टी तरफ से, और सिलाई लगा लेंगे। तो चारों कॉर्नर को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हम सिलाई से इसे फिनिश कर लेंगे। तो देखिए हमारा एक छोटा सा स्क्वायर बन गया, फिनिश हो गया। अब क्या करना है, जब हम रेडीमेड सूट वगैरह खरीदते हैं ना तो इस तरीके के हमें पाउचेस मिलते हैं। तो इस एक पाउचेस से आपके आठ साड़ी बैग बन जाएँगे। मतलब सिर्फ आपको एक छोटा सा पाउच चाहिए ये, और आपके एक पाउच में से आठ साड़ी बैग बन जाएँगे। वो कैसे बताती हूँ देखिए। तो आपको क्या करना है, देखिए इसे आपको कट कर लेना है। उसके बाद आपको इसे डिवाइड कर देना है इस तरीके से। तो ये आ गए टोटल आपके पास एट पीसेस। तो इस वाले बैग में मैं एक पीस यूज़ करूँगी, जो बाकी के सात पीसेस हैं उससे आप बाकी के सात साड़ी बैग और बना सकते हैं। तो एक साड़ी का यूज़ करके और एक साड़ी बैग का यूज़ करके आप बहुत सारे बैग्स बना सकते हैं। अब हमें क्या करना है, ये जो छोटा सा टुकड़ा काटा है हमने ट्रांसपेरेंट शीट का, इसे आपको यहाँ पे रखना है और उसके बाद हम इसकी इस पर सिलाई लगा लेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर लेस लगा लेंगे। तो हमारे रफ एजेस भी फिनिश हो जाएँगे और हमारा ये जो ट्रांसपेरेंट शीट है ये भी अटैच हो जाएगी।
तो बस इस तरीके से करते हुए हम इसे पूरा फिनिश कर लेंगे। तो छोटा सा पीस लगाया है मैंने ट्रांसपेरेंट शीट का, ये देखिए। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें निशान लगाना है देखिए थ्री इंच पे दोनों तरफ से, और नीचे की तरफ से हम इसे फोल्ड करेंगे यहाँ तक, इस निशान तक दोनों साइडों पे सिलाई लगाएँगे। तो ये हमारा साड़ी कवर बन गया है। अब हम इसमें लगा रही हूँ मैं डोरियाँ। आप चाहे तो वेलक्रो भी लगा सकते हैं, लेकिन सबके पास वेलक्रो नहीं होती, तो इसलिए मैंने सोचा कि डोरी लगा के दिखा देती हूँ। तो देखिए हमें इस तरीके से इसमें डोरियाँ लगा लेनी है, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे बांधने के लिए। ये देखिए, तो सिलाई लगा ली हमने इसमें पूरा। देखिए सिलाई लगा लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। तो देखिए सिलाई लगा ली और प्यारा सा साड़ी कवर बन के रेडी हो चुका है। तो देखिए कितना इजी था बनाना। कोई भी पुरानी साड़ी पड़ी है आपके पास और कोई पुराना सूट का इस तरीके से ट्रांसपेरेंट कवर पड़ा है, तो उससे आपके आठ साड़ी कवर आराम से बन जाएँगे। और ट्रांसपेरेंट शीट है तो आपको पता भी रहेगा कि कौन से साड़ी कवर में आपने कौन सी वाली साड़ी रखी है। साड़ी रखने के लिए, हैवी लहंगा वगैरह रखने के लिए, हैवी सूट वगैरह रखने के लिए आप इस ऑर्गेनाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। सभी को इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो बनाने में आसान है, देखिए कोई फॉर्म शीट, कोई राइस बैग कुछ भी नहीं चाहिए। बस कोई पुरानी साड़ी, कॉटन का दुपट्टा या कॉटन की साड़ी पड़ी हो आपके पास, आप उससे इसे बना सकते हैं। तो घर में पड़ी चीज़ों से बनाया है। I hope idea आपको पसंद आया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो देखिए कपड़ों को ऑर्गेनाइज करना मैंने बता दिया। तो कई बार क्या होता है, साड़ी के साथ के ब्लाउजेज होते हैं जिन्हें हमें ऑर्गेनाइज करना होता है, बहुत सारे ब्लाउजेस को। तो एक ब्लाउज ऑर्गेनाइजर मैं बताने वाली हूँ, बिना जिप के हम इसे बनाएंगे। तो आपको करना क्या है, देखिए एक ब्लाउज रखना है इस तरीके से, साइडों से एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है और उसके बाद जैसे मैं कट कर रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही आपको इसे कट कर लेना है। तो देखिए मैंने एक पीस कट कर लिया, ऐसे हमें दो पीसेस चाहिए। उसके बाद क्या करना है, इन्हें हम फिनिश कर लेंगे। तो राइस बैग, आटा बैग, फॉर्म शीट जो भी है वो रखना है। नीचे लाइनिंग के लिए कोई भी पुराना कपड़ा यूज़ करते हुए दोनों पीसेस को आपको फिनिश कर लेना है। उसके बाद एक कॉर्नर से देखिए दूसरे कॉर्नर तक रफ मैंने मार्जिन ले लिया, जितना भी हो उसमें थोड़ा सा प्लस करते हुए ही मैंने लिया है। और एक मैंने ये पीस ले लिया, ये मैंने लिया है इलेवन इंच और इसकी लंबाई मैंने ली है 45.5 इंच और बीच में वही प्लास्टिक वाली बोरी डाल के सिलाई लगाई हुई है। अब क्या करना है, यहाँ से हमें निशान लगाना है थ्री इंच पे और कट कर लेना है। कट करने के बाद यहाँ से देखिए इस तरीके से हमें फोल्ड करना है, थोड़ा चौड़ा फोल्ड करना है आपको इसे दोनों तरफ से। तो देखिए इस तरीके से मैंने फोल्ड कर लिया। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हम इसे करेंगे आ, बटन और काज करेंगे इसमें।
आप चाहें तो इसमें बटन काज की जगह डोरी भी लगा सकते हैं। तो देखिए एक पट्टी इस तरीके से ओवरलैप करते हुए ऊपर आएगी, यहाँ हमारे बटन काज बन जाएँगे। तो देखिए इसमें काज हो गया, यहाँ बटन लग गया इस तरीके से। तो पूरी पट्टी में हमें इसी तरीके से बटन और काज कर लेने हैं, या वेलक्रो लगा सकते हैं आप, वेलक्रो लगा लीजिए, डोरी लगाना चाहते हैं डोरी लगा लीजिए। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। तो मैंने यहाँ पे इसे बटन और काज से देखिए एक पट्टी रेडी कर ली है। तो ये मेरे पास रेडी नाप आया है सेवन इंच। अब हमें क्या करना है, हमें इसे इसके साथ अटैच करना है। तो यहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे देखिए, और इस तरीके से घुमाते हुए हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो पूरे पे मैंने सिलाई लगा ली। यहाँ से मेरा इस तरीके से एक्स्ट्रा आ रहा था तो मैं इसे कट करके अलग कर लूँगी। तो ये हमारा अटैच हो गया। अब ये दूसरे वाला पीस करना है, देखिए इस तरीके से रखना है। यहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे देखिए, और गोल घुमाते हुए हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे यहाँ तक। तो देखिए पूरी हमने सिलाई लगा ली। तो ये हमारा पूरा बैग रेडी हो गया। बस इसके पीछे की पट्टी रह गई है, अब हम उसे लगा लेते हैं। तो उसके लिए हमें जस्ट यहाँ से नाप ले लेना है। तो ये मैंने लिया है approximate nine by three fourth inch, ten inch से थोड़ा सा कम है। और यहाँ से भी इसे नाप लेते हैं। ये मैंने लिया है seven by one fourth inch. तो सेम नाप का जो मैंने अभी आपके सामने नापा, उसी के सेम नाप की मैंने ये पट्टी रेडी की हुई है। तो सेम वही नाप है, दिखा देती हूँ देखिए, nine by three fourth inch, seven by one fourth inch. और इसे हम लगा लेंगे यहाँ पे। तो लगाना कैसे, देखिए पहले साइड वाली पट्टी को जो आपको जोड़ना है, जो ये साइड वाली है देखिए यहाँ से इस तरीके से रखेंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, यहाँ पे हम सिलाई नहीं लगाएंगे, यहाँ पे हम पूरा सिलाई लगाएंगे। देखिए एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक, अभी दिखाती हूँ आपको। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, और इसके सामने वाली साइड पहले हमें दो सामने वाली साइड सिलाई लगानी है। ये देखिए, तो आमने सामने वाली दो दो करके सिलाई लगानी है, ये वाली कॉर्नर वाली जो साइड पट्टी है वो वाली सिलाई लगा रही हूँ। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली, साइड से थोड़ा थोड़ा सा छोड़ दिया है, यहाँ से भी सिलाई लगा ली। तो ये वाली सिलाई लग गई देखिए साइडों वाली। अब बाकी की जो दो सिलाई रह गई हैं उसे कंप्लीट कर लीजिए। तो दोनों सिलाई लगा लेंगे हम। तो हमारा ये प्यारा सा ब्लाउज़ के लिए ऑर्गेनाइज़र बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो रफ एजेस फिनिश करना चाहते हैं तो सिंपल पाइपिंग वाली पट्टी से फिनिश कर लेंगे और यहाँ से हम बटन खोल के इसे पूरा सीधा कर लेंगे। तो देखिए हमारा ब्लाउज़ के लिए ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल रेडी हो गया। अब आपके जितने भी ढेर सारे ब्लाउज़ हैं आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। तो एक प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र है देखिए, बिना जिप के बनाया है और सारे ब्लाउजेस हमारे इसमें ऑर्गेनाइज हो गए हैं। तो बनाने में आसान है, कोई भी पुराना कपड़ा पड़ा हो उससे आप इसे बना सकते हैं। तो छोटा सा आइडिया है, किसी ने रिक्वेस्ट की थी ब्लाउज़ के ऑर्गेनाइज़र के लिए बिना जिप के, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे मैंने ये शेयर किया है। तो चलिए अब देखते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ।
तो इस आइडिया में मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ एक बिग साइज़ का ऑर्गेनाइज़र ट्रांसपेरेंट शीट के साथ है। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत सिंपल तरीके से बनाया है, किसी भी पुराने कपड़े से आप इसे बना सकते हैं। और ज़िप को मैंने नीचे की तरफ लगाया है, ज़िप लगाना भी बहुत आसान है। तो चलिए हम इसे बनाना सीखते हैं। तो 15 बाय 15 इंच के मैंने यहाँ पे दो पीसेस लिए हैं, एक टॉप के लिए, एक बॉटम के लिए। उसके बाद 10.5 इंच इंटू 47 इंच की स्ट्रिप ली है, वो हमारी साइड पे लगेगी। और इसके बीच में मैंने प्लास्टिक बोरी डाली है, उस पर सिलाई लगाई हुई है। अब हमें क्या करना है, ये जो लंबे वाला पीस है इसका हमें पहले सेंटर पॉइंट ले लेना है। यहाँ पे मैं ट्रांसपेरेंट शीट अटैच कर रही हूँ, अगर आप नहीं करना चाहते तो इस स्टेप को स्किप कर दीजिएगा, क्योंकि जितना मैं कट करूँगी उतनी ही मैं इसमें ट्रांसपेरेंट शीट अटैच करने वाली हूँ। वो कैसे देखिए, तो यहाँ से हमें निशान लगाना है टू टू इंच का, और इसी निशान के ऊपर हमें इसे फोल्ड करके, ये देखिए इसी निशान के ऊपर मैंने फोल्ड कर दिया, तो टोटल पट्टी में से मेरे पास फोर इंच कम हो गया। तो फोर इंच की मैं यहाँ पे ट्रांसपेरेंट शीट को इंसर्ट कर लूँगी। तो ये मैंने ट्रांसपेरेंट शीट ले ली, 5.5 इंच है और ऐसे है ये 10.5 इंच। तो मेरा फोर इंच के करीब यहाँ पे मुझे ये ऐड करनी है, बाकी मार्जिन के लिए यूज़ हो जाएगा। तो देखिए फोर इंच है, तो ये हमारी पट्टी जितनी थी उतनी ही रही है। फोर इंच मैंने अंदर की तरफ फोल्ड किया तो फोर इंच की ट्रांसपेरेंट शीट लगा दी। तो अगर आप ट्रांसपेरेंट शीट नहीं लगाना चाहते हैं तो इस स्टेप को स्किप कर दीजिएगा, पट्टी आपकी एज it is रहेगी। उसके बाद क्या करना है, देखिए हमें जिप लगानी है। तो 1.5 इंच का पूरा लंबाई में निशान लगाया और पूरा हमें उसे कट कर लेना है। यहाँ पे हम जिप लगाएंगे, तो पूरा इसे लंबाई में कट कर लीजिए। अब जिप ले लीजिए, जिप की सीधी तरफ आपको अंदर की तरफ रखनी है। ये देखिए जिप की सीधी तरफ है, इसे पलट के रखना है ऐसे, और पूरा लंबाई में आपको सिलाई लगा लेनी है, एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक, यहाँ से लेके यहाँ तक। उसके बाद आपको इसे इस तरीके से पलट लेना है दूसरी तरफ और बैठने वाली सिलाई लगानी है। तो एक तरफ जिप इंसर्ट हो गई। अब ये जो कट करके अलग किया था इसे इसके ऊपर रखना है और पूरा लंबाई में आपको सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद इसको भी आपको पलट लेना है दूसरी तरफ को देखिए, और इस पे भी बैठने वाली सिलाई लगानी है। तो ये हमारा जिप लग गई। अब यहाँ से देखिए इसके सेंटर पॉइंट पे आप निशान लगा लीजिए। तो ये मैंने सेंटर पॉइंट पे निशान लगा लिया और यहाँ पे भी, तो दोनों तरफ देखिए सेंटर पॉइंट पे निशान लग गया। अब ये लेना है पीस, इसके भी सेंटर पॉइंट पे निशान लगाना है और यहाँ से एक तरफ से हमें हाफ हाफ करके इसमें सिलाई लगानी है। ये देखिए, तो पिनअप कर लेते हैं हम इसे, तो एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक, और जो भी एक्स्ट्रा आएगा हमारा हम उसे बाद में कट कर लेंगे। ये देखिए, तो जस्ट सिंपल बहुत इजी है देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमारी सिलाई लग गई। अब जितना भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर लीजिए और हम इसके साथ दूसरे वाला पीस ज्वाइन करते हैं। तो स्टार्टिंग में हमने दो पीसेस लिए थे, एक स्क्वायर हमारा ज्वाइन हो गया, दूसरे वाले स्क्वायर को हम ज्वाइन कर लेते हैं। तो सेंटर पॉइंट सेम वैसे ही और इसके भी हमने सेंटर पॉइंट पे निशान लगाया हुआ था, बिल्कुल वैसे ही ऐसे रखना है देखिए, और हाफ हाफ करते हुए इस पर भी आपको सिलाई लगा लेनी है। तो एक्स्ट्रा हम पहले ही कट कर चुके हैं तो ये बिल्कुल हमारा बराबर आएगा। तो एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक पूरा इस पे सिलाई लगा लीजिए। फिर हम इसकी लास्ट पीछे वाली पट्टी ज्वाइन करेंगे। तो ये हमारी सिलाई लग गई, तो पूरा बैग रेडी हो गया। अब हमें इसके पीछे वाला पोर्शन ऐड करना है जो हमारा लास्ट वाला रह गया, ये वाली पट्टी। तो इसके लिए हम ये पीछे वाला नाप ले लेते हैं। तो एक रफली यहाँ से लेके यहाँ तक 10.5 इंच और ये है हमारा 15 इंच। तो 10.5 इंच इंटू 15 इंच जो मैंने अभी आपके सामने नापा, सेम साइज़ का मैंने एक पीस ले लिया है और इसे हम अटैच करेंगे इसके साथ। बिल्कुल वैसे ही अटैच करना है। पहले आपको साइड वाले दो पीसेस अटैच करने हैं, उसके बाद बाकी की दो साइड पे आपको सिलाई लगानी है। तो दो साइड सिलाई लगा ली, अब बाकी की दो साइड सिलाई लगा लीजिए। रफ एजेस को फिनिश कर लीजिए सिंपल पट्टी से और फिर उसके बाद हम इस बैग को सीधा कर लेंगे। तो देखिए रफ एजेस को हमें फिनिश कर लेना है दोनों तरफ से और बैग को हम सीधा कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया, तो बड़े साइज़ का हमारे पास ये बैग बन के रेडी हो चुका है। अब आप इसमें सूट, साड़ी कुछ भी ऑर्गेनाइज करने के लिए इस ऑर्गेनाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ढेर सारे कपड़े आपके इसमें स्टोर हो जाते हैं। तो आप इस ऑर्गेनाइज़र को बहुत ही ईजी तरीके से मैंने बताया है, तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। ये देखिए, तो यहाँ से ट्रांसपेरेंट शीट है, विजिबल है आपने कौन-कौन से कपड़े रखे हैं। तो आप देखिए इस तरीके से स्टोरेज बैग घर पे ही बना सकते हैं और ढेर सारे कपड़ों को स्टोर कर सकते हैं। तो इस बैग को आप एज it is बाहर भी कहीं रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपको इसे अलमीरा में या दीवान में ही कहीं रखना है, बाहर ही कहीं रख लीजिए तो आपके कपड़े बिल्कुल गंदे नहीं होंगे और ढेर सारे कपड़े आपके ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। तो I hope आपको ये छोटा सा आइडिया भी पसंद आया होगा। तो ये थे कुछ छोटे-छोटे आइडियाज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किए। तो I hope आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। आ, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो कैसी लगी और कौन से वाला आइडिया आपको सबसे अच्छा लगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.